नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को बहुत सारा प्यार। मैं CHEF POONAM आपके अपने चैनल पे एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। आज की रेसिपी थोड़ी सी डिफरेंट है। आज हम बनाएंगे रक्षाबंधन स्पेशल chocolate barfi. इस रक्षाबंधन पे सभी लोग घर पे ही मिठाई बनाना प्रेफर कर रहे हैं, बाहर से ख़रीदना कोई भी नहीं चाहता है। तो इसमें आप ये इजी रेसिपी, इजी मिठाई बना सकते हैं बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सबसे पहले हमें लेना है ये एप्रिकॉट। ये ड्राई वाले एप्रिकॉट हैं, ये मार्केट में इजीली अवेलेबल होते हैं। सात आठ हमने एप्रिकॉट लिए हैं, इसे छोटे पीसेस में हमने चॉप कर लिया है। इसके साथ साथ हमने लिया है कलरफुल चेरी। आपके पास जो भी चेरी है वो आप ले सकते हैं। और इसका मेज़र और ड्राई फ्रूट्स भी लिए हैं, इसका कोई मेज़रमेंट नहीं है। आपको जितना भी ड्राई फ्रूट्स और चेरीज़ ऐड करनी है आप उतनी ऐड कर सकते हैं। तो ये सारी चेरीज़ और ड्राई फ्रूट्स को हम सबसे पहले एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है देखने में चेरीज़, एप्रिकॉट और ये ड्राई फ्रूट्स। अपने मन से आपको जो भी अच्छी लग रही हो ड्राई फ्रूट्स वो ऐड कर सकते हैं। सारे चीज़ों को हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। और इसके बाद हमें लेना है वाइट कंपाउंड, और ये हमने 300 ग्राम वाइट कंपाउंड लिया है। इसको हमने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। इसके बाद हमें लेना है मैंगो फ्लेवर कंपाउंड, इसे भी हमने छोटे पीसेस में कट किया है। ये 200 ग्राम है। अब हमने लिया है एक पैन, पैन को हमने गरम कर लिया है। अब इसमें छः सात टेबल स्पून मिल्क ऐड करेंगे। मिल्क ठंडा या गरम ऐड कर सकते हैं। वन टेबल स्पून इसमें बटर ऐड करेंगे और इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरीके से पहले मेल्ट कर लेंगे। और ये जो है बटर ऐड करने से इसमें एक अच्छी सी शाइनिंग आएगी और जो चॉकलेट होगी वो डिमोल्ड बहुत ही इजी तरीके से हो जाएगी। अब इसमें हम वाइट कंपाउंड जो चॉप करके रखे थे उसे ऐड कर देंगे। गैस का फ्लेम एकदम स्लो रखना है जिससे कि ये जो चॉकलेट है वो जले ना। इसे हमें धीरे-धीरे इसे मेल्ट करते जाना है और चलाते रहना है। चलाना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इसे लगातार आप चलाते रहिए तभी chocolate barfi में जो है गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी। ये जो है देखिए अच्छी तरीके से मेल्ट हो गया है। अब हमने जो मिक्सचर तैयार किया था उसको ऐड कर देंगे। गैस का फ्लेम एकदम स्लो है। अब इसको हमें अच्छी तरीके से पहले मिक्स कर लेना है जिससे कि इसमें ये जो फ्लेवर है अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। ये देखिए हम इसे मिक्स कर रहे हैं। गैस का फ्लेम एकदम स्लो है। इसके बाद जो पैन है वो अपने आप ही इसे छोड़ने लगेगा।
मिक्सचर को। और अब हमने गैस की जो फ्लेम है उसे हमने बंद कर दिया है और ये हमारा जो मिक्सचर है वो बनके रेडी हो चुका है। अब हमें इसे एक मोल्ड में ट्रांसफ़र करना है। मोल्ड में ट्रांसफ़र करने से पहले हमें उसमें लगाना है बटर पेपर। बटर पेपर लगाने से ये डीमोल्ड बहुत ही इजी तरीके से हो जाएगा। ये हमने इसे इसमें ट्रांसफ़र कर दिया है मोल्ड में। अब इसको हम एकदम चारों तरफ अच्छी तरीके से फैला देंगे, जिससे कि जो है एकदम अच्छी बर्फ़ी जो है chocolate barfi बनके तैयार हो। अब इसको हमें सेट करने के लिए टेन मिनट्स के लिए फ्रिज में रख देना है। टेन मिनट्स बाद देखिए एकदम सेट हो चुकी है। अब हमने लिया है मैंगो कंपाउंड, इसे हमने चॉप कर लिया है। इसे हमें डबल बॉयलर में मेल्ट करना है। तो ये देखिए डबल बॉयलर में अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुका है। जो हमारी बर्फ़ी है उसके ऊपर से हम ये मैंगो कंपाउंड भी डाल देंगे, जिससे कि ये दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा आएगा, खाने में बहुत ज़्यादा यमी लगेगा। तो इसे हमें एकदम अच्छी तरीके से सेट करने के लिए रखना है और ये काम हमें बहुत ही फास्ट करना है, क्योंकि ये जो कंपाउंड है बहुत ही जल्दी से सेट हो जाता है। इसे हमें अच्छी तरीके से चारों तरफ स्प्रेड करना है। और ये देखिए हमने इसे अच्छी तरीके से स्प्रेड कर लिया है। थोड़ी सी फिनिशिंग दे देंगे ऊपर से। और ये देखिए बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छी तरीके से हमने स्प्रेड किया है। अब इसको एक अच्छा सा लुक देने के लिए ऊपर से हमने चॉप किए हुए पिस्ता भी ऐड कर दिए हैं। और ये देखिए येलो येलो बर्फ़ी जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है। अब इसे फ्रिज में रख देंगे सेट होने के लिए। और ये देखिए सेट हो चुकी है। अब हमें इसे डिमोल्ड करना है और बटर पेपर को सबसे पहले निकाल देंगे। उसके बाद हमें इसके पीसेस कट करने हैं। हम स्क्वायर पीसेस कट कर रहे हैं, आप कैसे भी जैसे भी आपको पसंद हो वैसे पीसेस कट कर सकते हैं। और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में, लग रही है ना बिल्कुल मार्केट जैसी मिठाई। तो इस रक्षाबंधन पे आप इसे ट्राई कीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। I hope आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे मेरे नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। अब मैं मिलूंगी अपनी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक देखते रहिए CHEF POONAM GHAR KI RASOI।